नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले एक ऐसे फ़सल के बारे में जिनमें जो है नहीं नेट कवर लगना यानी कि ठंड से बचाना के लिए बचाने के लिए कोई समस्या हो और दोस्तों नहीं कोई प्रकार का समस्या आने वाला है। क्योंकि दोस्तों ठंड का ही मौसम में होने वाला एक ऐसा फ़सल के बारे में हम बात करने जा रहे हैं जिनको लगाकर आने वाला समय में जो है इसका शॉर्टेज चलने वाला है। क्योंकि दोस्तों बहुत ज़्यादा जो है शादी होने वाला है, बहुत ज़्यादा शादी विवाह होने वाला है। इसी की वजह से जो है शादी विवाह में जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसका डिमांड रहता है। तो दोस्तों आप लोग कोशिश करिएगा दिसंबर यानी कि शुरुआती दिसंबर से लेकर आप लोग जो है पंद्रह जनवरी तक यह गोभी का नर्सरी डाल दे। दोस्तों हमारा कोशिश रहता है कि आप लोग जो है अच्छा से अच्छा सटीक जानकारी ले, जिससे जो है आप लोग को आने वाला समय में जो है उत्पादन अच्छा मिले और में जो है अच्छा रेट मिले। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं फूल गोभी की खेती के बारे में। दोस्तों आज हम बताने वाले हैं वैरायटी कौन सा लगाए जो कि दिसंबर से लेकर पंद्रह जनवरी तक इसका नर्सरी डाल सके। तो दोस्तों जैसे कि वैरायटी, अगर वैरायटी की बात किया जाए तो दोस्तों आप लोग वैरायटी में जैसे कि श्रीजनता का लक्की हो गया, वह वैरायटी सिलेक्शन कर सकते हैं। नहीं तो दोस्तों वेलकम का रुस्तम सिलेक्शन कर सकते हैं। और दोस्तों आप लोग जी एस पचासी और जी एस पचहत्तर जो ये दोनों वैरायटी आता है एडवांटा गोल्डन सीड का, दोनों वैरायटी जो है बहुत बेहतर है। आप लोग एक बार लगाकर ज़रूर देख सकते हैं। दोस्तों इनका यानी कि फ़सल अवधि का समय के बात किया जाए तो लगभग जो ये जो है पचासी से लेके नब्बे दिन में यह तैयार हो जाता है। और फूल का साइज़ के बात किया जाए तो लगभग डेढ़ डेढ़ किलो से लेकर दो किलो का साइज़ आता है। दोस्तों बहुत अच्छा वेट और साइज़ आता है और शाइनिंग आता है, दूध के तरह फूल सफ़ेद रहता है। दोस्तों अगर आप लोग का फूल का, फूल में कोई समस्या आ रहा है, जैसे कि फूल गोभी के फूल में लाल हो जाना या पीला हो जाना या किसी प्रकार की समस्या आ रहा है, तो आप लोग बेझिझक कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों पंद्रह दिन के बाद जो है आप लोग सिंचाई कर कर आप लोग यूरिया छीट सकते हैं। उसी के साथ अगर सागरिका मिला देते हैं तो दोस्तों आप लोग का गोभी की जो बढ़वार है बहुत अच्छा और ग्रीननेस देखने को मिलेगा। दोस्तों शुरुआती का चरण, शुरुआती चरण जो है वो खाद मल जितना अच्छा पोषक तत्व उठा पाएगा पौधा उतना ही हेल्दी और ग्रोथ पौधा रहेगा। तो दोस्तों आप लोग का जितना हैवी पौधा बनेगा उतना अच्छा साइज़ और फूल का कलर जो है व्हाइट रहेगा। तो दोस्तों आप लोग कोशिश करेंगे कि शुरुआती चरण में जैसे कि बेसल डोज में एसएसपी ले पचास किलो, दोस्तों म्यूरेट ऑफ़ पोटास लगभग पैंतीस से चालीस किलो ले और दोस्तों डीएपी अठारह छियालीस जो आता है वो लगभग पचास किलो ले। दोस्तों इसी के साथ आप लोग बोरेक्स जो कि मिट्टी में डालने वाला आता है, आप लोग कृषि केंद्र में यानी कि दुकान में जाकर पूछेंगे जो हमें बोरेक्स चाहिए तो वो आप लोग को उपलब्ध करा देगा। दोस्तों इसी के साथ साथ आप लोग साग, सागरिका दानेदार जो आता है वह ले सकते हैं। बेसल डोज में इन सभी को मिलाकर और दोस्तों इसी के साथ आप लोग फोरेट भी ले सकते हैं, जैसे कि फल्टेरा आता है, काटप हाइड्रोक्लोराइड आता है, कैल्डान के नाम से धनुका कंपनी का आता है दोस्तों, इन सभी को आप लोग एक ही में मिलाकर, जैसे कि अगर आप लोग काटअप ले रहे हैं, काटअप हाइड्रोक्लोराइड क्लोराइड ले रहे हैं तो दोस्तों फल्टेरा ना ले, फल्टेरा ले रहे हैं तो काटअप हाइड्रोक्लोराइड ना ले। दोस्तों इनमें से एक सिलेक्शन करना है और दोस्तों इन सभी को मिलाकर बेसल डोज में बिखोर दे और दोस्तों रोटावेटर लगाकर समतल कर दे। दोस्तों उसके बाद आप लोग जो है टीपी करेंगे, उसके बाद आप लोग का अगर पौधा में किसी प्रकार की समस्या देखने को मिल रहा है, अगर नहीं मिल रहा है फिर भी दोस्तों आप लोग जड़ को जो है फंगिसाइड से उपचारित करिए, जैसे कि कॉपर फंगिसाइड हो गया, नहीं तो दोस्तों आप लोग कार्बनडाजिम और मेनकोजेब साफ फंगिसाइड का नाम से जो आता है उससे भी आपको जैसे कि एक लीटर में लगभग आप लोग चार से पाँच ग्राम डालकर घोल को तैयार करें और उसमें जो जड़ को लगभग तीन से चार मिनट तक डुबो कर रखें, जिससे जो है आप लोग टिफी करेंगे उसके बाद यानी कि रोपाई करेंगे उसमें जो है फंगस ना लगे। दोस्तों बहुत ज़्यादा फंगस जो है इस प्रकार से कुछ देखने को मिल रहा होगा आप लोग को स्क्रीन में। इस प्रकार से जो है पौधा सूखने का समस्या ज़्यादा आता है, जैसे कि डंपिंग अप आता है बहुत ज़्यादा। तो दोस्तों इस प्रकार की समस्या आप लोग को देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों आप लोग कॉपर फंगिसाइड पंद्रह लीटर की टंकी में पचास ग्राम से लेके पैंतालीस ग्राम तक आप लोग डालकर और ड्रिंचिंग कर सकते हैं, जड़ जड़ में डाल सकते हैं। दोस्तों इससे आप लोग को जो है बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा, क्योंकि दोस्तों सूखने का समस्या जो आता है वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद अगर आप लोग का पौधा में किसी प्रकार की समस्या आ रहा है आप लोग कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करेंगे लगभग जब हमारा हमारा पौधा यानी कि फूल गोभी में फूल आना तैयार हो जाता है उस समय आप लोग को कैल्शियम और बोरोन का स्प्रे कर देना है दोस्तों, जिससे जो हमारा फूल है व्हाइट आए और चमकदार रहे। दोस्तों आप लोग को अगर हम बताना चाहें तो दोस्तों यह जो जितने भी वैरायटी हम बताए, रुस्तम हो गया, लक्की हो गया और जी एस पचासी और जी एस पचहत्तर आ रहा है इस समय वैरायटी। दोस्तों इन सभी का फूल जो है बिल्कुल कवर्ड रहता है, घूंघट में फूल रहता है। एक भी फूल जो है आप लोग को, एक फूल जो है लगभग एक के जी तक का हो जाता है, उस समय तक भी पौधा जो है उसको ढक कर रखता है। तो दोस्तों प्योर व्हाइट फूल आता है, एक बार आप लोग जरूर लगाकर देख सकते हैं। दोस्तों इसी प्रकार से अगर बात किया जाए आप लोग का यानी कि फूलगोभी में अगर कीड़ा उड़ा लगता है तो दोस्तों आप लोग जैसे कि ब्लैक डॉग हो गया, एसिटामेप्रिड हो गया, बीस परसेंट में जो आता है, आप लोग किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। और दोस्तों ब्लैक डॉग पंद्रह एम एल ब्लैक डॉग लेना है और बीस ग्राम लेना है एसिटामेप्रिड और स्प्रे कर देना है। दोस्तों आप लोग को लगभग पंद्रह दिन तक जो है एक भी कीड़े नजर नहीं आएगा आप लोग का फसल में। तो दोस्तों इनका स्प्रे करना है। और दोस्तों इसी के साथ आप लोग स्टिकर भी मिला सकते हैं, जिससे जो है आप लोग का रिजल्ट जो है दो दो गुना बढ़ जाएगा। दोस्तों अगर आप लोग का पौधा जब शुरुआती चरण में छोटा है उस समय आप लोग एन पी के उन्नीस उन्नीस डाल सकते हैं। उसके बाद जब फूल आना चालू हो जाता है, कहीं कहीं फूल दिखना चालू हो जाए, उस समय आप लोग बोरेक्स यानी कि बोरन का ट्वेंटी परसेंट वाला बोरन जो आता है उसका स्प्रे करें, जिससे जो है आने वाला फूल जो है वो बिल्कुल सफ़ेद बना रहे और ज़्यादा दिन तक रहे। तो दोस्तों आप लोग को हमारा जानकारी कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा।